नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी को एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel S1coachingcenter में। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग एक बार फिर से Railway ALP के द्वारा पूछे गए science के क्वेश्चंस को देखेंगे, ठीक है, जिसमें आज के वीडियो में हम लोग 9 अगस्त 2018 के शिफ्ट 3 के क्वेश्चन को देखेंगे, ठीक है। बाकी शिफ्ट 1 और शिफ्ट 2 के वीडियो ऑलरेडी चैनल पर अपलोड हो चुका है, जिस किसी ने नहीं देखे हैं वो चैनल के प्लेलिस्ट या फिर ऊपर के आई बटन में जाकर के देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आज के इस शिफ्ट का सबसे पहला क्वेश्चन क्या है। देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन क्या है कि फोकस दूरी वाले एक उत्तल दर्पण को द्रव्य म्यू माइनस चार बटे तीन में डुबाया जाता है तो द्रव्य में दर्पण की फोकस दूरी कितनी होगी? तो बताइए फोकस दूरी कितनी होगी? चार बटे तीन एफ होगा, या फिर तीन बटे चार एफ होगा, या फिर सात बटे तीन एफ होगा, या फिर सिर्फ एफ होगा। तो देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा केवल एफ, ठीक है, यानी कि ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आखिर ऐसा क्यों हुआ इसके बारे में कुछ और जान लेते हैं। देखिए, दर्पण की फोकस दूरी जो है वो माध्यम के अपवर्तक सूचकांक पर निर्भर नहीं करती है, ठीक है। दर्पण की जो फोकस दूरी होता है वो माध्यम के अपवर्तक सूचकांक पर निर्भर नहीं करती है, ठीक है। उसके बाद देखिए, आपतित किरण और परावर्तित कोण जो है वो तब तक समान होंगे जब तक कि डुबाई गई वस्तु लेंस ना हो, ठीक है, जब तक कि डुबाई गई वस्तु लेंस नहीं हो, ठीक है। और इस प्रकार फोकस दूरी जो है वो एफ के समान हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 2 देखिए क्या है कि ऋणात्मक त्वरण किसके विपरीत दिशा में होता है। तो बताइए ऋणात्मक त्वरण जो है वो किसके विपरीत दिशा में होता है? वेग के, बल के, दूरी के, या फिर संवेग के। तो देखिए ऋणात्मक त्वरण जो है वो वेग के विपरीत दिशा में होता है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इसके बारे में कुछ और हम लोग डिटेल से जान लेते हैं। देखिए, त्वरण की दिशा इस सामान्य सिद्धांत के द्वारा निर्धारित की जाती है कि यदि कोई वस्तु धीमी हो रही है तो त्वरण गति की विपरीत दिशा में होगी, ठीक है। क्या है कि अगर कोई वस्तु है वो धीमा हो रहा है तो त्वरण की गति जो है वो कैसा होगा, वो विपरीत दिशा में होने लगेगा, ठीक है। तो इसीलिए इस सिद्धांत से यह स्पष्ट हो जाता है कि जब कोई वस्तु धीमी हो रहा होता है तो त्वरण वेग की विपरीत दिशा में होगा, ठीक है। क्या है कि जब कोई वस्तु धीमी हो रहा होता है तो त्वरण जो है वो वेग की विपरीत दिशा में होने लगता है, ठीक है, और यह एक ऋणात्मक त्वरण होने लगता है, ठीक है। तो इसीलिए हम कह सकते हैं कि जब ऋणात्मक त्वरण होता है तो वेग उसका विपरीत दिशा में होगा, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 3 देखिए क्या है कि निम्न में से किस प्रक्रिया द्वारा शुद्ध पिघले हुए अयस्क से उच्च अभिक्रियाशीलता वाली धातुएं प्राप्त की जाती है। तो बताइए किस प्रक्रिया के द्वारा शुद्ध पिघले हुए अयस्क से उच्च अभिक्रियाशीलता वाली धातुएं प्राप्त की जा सकती है? निस्तापन द्वारा, विद्युत अपघटन द्वारा, रोस्टिंग या फिर भर्जन के द्वारा, या फिर उचित अपचायक कारक द्वारा अपचयन।
तो देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा विद्युत अपघटन के द्वारा, ठीक है, यानी कि ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इसके बारे में कुछ और जानते हैं। देखिए देखिए विद्युत अपघटन प्रक्रिया द्वारा उच्च अभिक्रियाशील धातु जैसे कि मैग्नीशियम हो गया, कैल्शियम हो गया, सोडियम हो गया इत्यादि को शुद्ध पिघले हुए अयस्क से प्राप्त किया जाता है, ठीक है। उसके बाद देखिए आखिर विद्युत अपघटन होता क्या है। तो देखिए एक पदार्थ जो विलयन में आयनों में अलग हो जाती है और बिजली का संचालन करने की क्षमता हासिल कर लेती है, विद्युत अपघटन के रूप में जानी जाती है। विद्युत अपघटन को विद्युत अपघटन भी कहा जाता है। इसमें सोडियम, पोटेशियम, क्लोराइड, कैल्शियम और फॉस्फेट सहित पदार्थ शामिल होते हैं। उसके बाद चलिए हम लोग जानते हैं कि भर्जन और निस्तापन क्या होता है। तो देखिए अयस्क को वायु की उपस्थिति में उसके गलनांक से कम ताप पर गर्म करके और ऑक्साइड में परिवर्तित करने की प्रक्रिया को भर्जन कहते हैं, ठीक है। क्या होता है भर्जन? कि जो वायु की उपस्थिति में गलनांक से कम ताप पर गर्म करते हैं और ऑक्साइड में परिवर्तित कर देते हैं, ठीक है, तो इसी प्रक्रिया को हम लोग भर्जन कहते हैं। उसके बाद निस्तापन देखिए क्या होता है। तो अयस्क को ही वायु की अनुपस्थिति में गर्म करके ऑक्साइड में परिवर्तित करते हैं तो इससे तो इसे निस्तापन कहते हैं। मतलब देखिए अगर वायु की उपस्थिति में गर्म करेंगे तो वो कहलाएगा क्या? वो कहलाएगा भर्जन, और वायु की अनुपस्थिति में गर्म करेंगे तो वो कहलाएगा निस्तापन, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर चार देखिए क्या है कि निम्न में से कौन सा मृतपोषी है। तो बताइए इनमें से कौन सा मृतपोषी है? कबूतर, मशरूम, शैवाल या फिर मनुष्य। तो देखिए यहाँ पे मृतपोषी कौन हो जाएगा? वो हो जाएगा मशरूम, ठीक है, यानी कि ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए उसके बाद हम लोग मृतपोषी के बारे में जान लेते हैं क्या होता है। देखिए मृतपोषी क्या होता है, तो वह एक पोषण होता है जिसमें जीव क्षय युक्त नम पत्तियों, नम मृत लकड़ी या फिर कुछ अन्य बेकार सड़े हुए अवशेषों या फिर कार्बनिक पदार्थों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। इसमें कौन कौन सा आएगा? इसमें देखिए राइजोपस हो गया, पेनिसिलियम हो गया, म्यूकर हो गया, यीस्ट हो गया, फफूंद हो गया, ये सब मृतजीवी के उदाहरण हैं, ठीक है। अब चलिए हम लोग जानते हैं कि मशरूम कैसे होता है। तो देखिए मशरूम एक कवक समूह के उन्नत सदस्य होते हैं जो जो बेसिडिओमाइसेट्स वर्ग से संबंधित होता है। वे मृत और सड़ने वाले पदार्थ जैसे कि गोबर, पुरानी सड़ी हुई लकड़ियों पर उगते हैं जो कार्बनिक पदार्थों से भरपूर होते हैं, इसीलिए वे मृतजीवी कहलाते हैं, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए क्या है कि न्यूलैंड्स नियम द्वारा अष्टक वर्गीकरण में निम्न में से कौन सा तत्व अंतिम है। तो बताइए न्यूलैंड्स नियम के द्वारा अष्टक वर्गीकरण में कौन सा तत्व अंतिम है? रेडियम, थोरियम, लोहा या फिर रोडियम। तो देखिए इसका सही उत्तर जाएगा थोरियम, ठीक है, यानी कि ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो उसको लाइक करें और दोस्तों के पास भी शेयर करें, ठीक है। चलिए इसके बारे में कुछ और जान लेते हैं। देखिए, न्यूलैंड्स के अष्टक नियम के अनुसार जब तत्वों को उनके परमाणु द्रव्यमान के बढ़ते हुए क्रम में व्यवस्थित करते हैं तो आठवें तत्व के गुण पहले तत्व के गुण के पुनरावृत्ति होते हैं, ठीक है। न्यूलैंड्स ने तत्वों को क्षैतिज पंक्तियों में विभाजित किया है, जिसमें से थोरियम जो है वो न्यूलैंड के ऑक्टेट नियम में सबसे अंतिम तत्व था, ठीक है। यानी कि जो न्यूलैंड्स के ऑक्टेव नियम है उसमें से सबसे अंतिम तत्व कौन सा है, वो थोरियम है, ठीक है। उसके बाद एक और चीज जान लीजिए, न्यूलैंड्स के ऑक्टेव नियम में कुल कितने तत्व के खोज हुए थे, तो कुल तिरसठ तत्वों का खोज हुआ था, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर छह देखिए क्या है कि जब एक परिपथ में कई प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम संयोजन में जोड़ा जाता है तो प्रत्येक प्रतिरोध की सिरों पर विद्युत धारा का मान क्या होगा? तो बताइए क्या होगा, आधा हो जाएगा, समान रहेगा, घट जाएगा या फिर बढ़ जाएगा? तो देखिए इसका सही उत्तर जाएगा समान रहेगा, ठीक है, यानी कि ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग श्रेणी क्रम और समांतर क्रम दोनों के बारे में जान लेते हैं। देखिए, जिस परिपथ में सभी घटक श्रेणी क्रम में जुड़े हो उसे श्रेणी क्रम परिपथ कहते हैं, ठीक है। फिर श्रेणी क्रम परिपथ में क्या होता है, तो श्रेणी क्रम परिपथ में हर एक घटक से समान धारा प्रवाहित होता है, ठीक है। और जिस परिपथ में सभी घटक समांतर क्रम में जुड़े हो उसे समांतर परिपथ कहते हैं, ठीक है। और समांतर परिपथ में क्या होता है, तो समांतर परिपथ में हर एक घटक पर समान वोल्टता उपलब्ध होता है, ठीक है। मतलब अगर देखा जाए कि समांतर परिपथ में हर जगह क्या होता है, उसका वोल्टेज यानी कि वोल्टता समान होता है, ठीक है। और श्रेणी क्रम में क्या होता है, उसका हर जगह जो है वो धारा प्रवाहित समान होता है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए क्या है कि उस धातु का नाम बताइए जिसे चाकू से आसानी से काटा जा सकता है। तो बताइए वो कौन सा धातु है जिसे चाकू से आसानी से काटा जा सकता है, तांबा, सोडियम, सोना या फिर एल्यूमिनियम। तो देखिए इसका सही उत्तर जाएगा सोडियम, ठीक है, यानी कि ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए कुछ और हम लोग इसके बारे में जानते हैं। देखिए सबसे पहले समूह एक के तत्वों के बारे में जान लेते हैं। देखिए देखिए समूह एक के जो तत्व होते हैं वो सभी तत्वों को हम लोग क्षार वाला धातु कहते हैं, ठीक है। तो देखिए क्षार धातु में कौन कौन से, तो क्षार धातु में देखिए लिथियम हो गया, सोडियम हो गया, पोटेशियम हो गया, रुबिडियम, सीजियम, फ्रांसियम, ये सभी तत्व जो है वो क्षारीय धातु में आते हैं, ठीक है। इसमें से देखिए हाइड्रोजन जो है इस मायने में अद्वितीय होता है, इसे आमतौर पर समूह एक में रखा जाता है, लेकिन यह एक धातु नहीं है, ठीक है। देखिए हाइड्रोजन को भी समूह एक में रखा गया है, लेकिन हाइड्रोजन जो है वो एक धातु नहीं है। उसके बाद देखिए कि क्षार धातुओं के यौगिक प्रकृति और दैनिक जीवन में आम होता है। समूह एक के क्षार धातुओं में से जो सोडियम है और एक जो पोटेशियम है, ये दो धातुओं को चाकू से आसानी से काटा जा सकता है, ठीक है। उसके बाद देखिए सोडियम और पोटेशियम को कहाँ पर रखा जाता है, तो सोडियम और पोटेशियम को मिट्टी के तेल में रखा जाता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये दोनों जो है हवा के संपर्क में आने से तुरंत आग पकड़ लेता है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर आठ देखिए क्या है कि ब्लीचिंग पाउडर में पानी मिलाने पर कौन सी गैस निकलती है। तो बताइए ब्लीचिंग पाउडर में पानी मिलाने से कौन सी गैस निकलेगी, कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन, क्लोरीन या फिर हाइड्रोजन।
तो देखिए इसका सही उत्तर जाएगा क्लोरीन, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए क्या है कि ब्लीचिंग पाउडर को कैल्शियम हाइपोक्लोराइड के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। ब्लीचिंग पाउडर को किस और एक नाम से जाना जाता है? तो कैल्शियम हाइपोक्लोराइड के नाम से जाना जाता है। पानी के साथ ब्लीचिंग पाउडर की प्रतिक्रिया शायद दैनिक जीवन में होने वाली सबसे आम प्रतिक्रिया है। उसके बाद देखिए कि जल का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो जल का रासायनिक सूत्र होता है एच टू ओ, ठीक है। कैल्शियम हाइपोक्लोराइड जब पानी के साथ प्रतिक्रिया करता है तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और क्लोरीन गैस बनता है। क्या है कि जब कैल्शियम हाइपोक्लोराइड जो है जब वो पानी के साथ प्रतिक्रिया करता है तो क्या बनता है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और क्लोरीन गैस बनता है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए क्या है कि चार केजी की वस्तु क्षैतिज रूप से पाँच मीटर प्रति सेकेंड की चाल से आगे बढ़ रही है। इसकी चाल को दस मीटर प्रति सेकेंड तक बढ़ाने के लिए इस वस्तु पर कुल किए जाने वाले कार्य की आवश्यक मात्रा कितनी है? तो देखिए यहाँ पे क्या क्या दिया है, सबसे पहले यहाँ पे लिख रहे हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ पे जो है यहाँ पे पाँच मीटर प्रति सेकंड की चाल से आगे जा रहा है, ठीक है, यानी कि ये क्या है, ये आपका यू का मान दिया है, ठीक है। तो यू का मान कितना दिया, पाँच मीटर प्रति सेकंड दिया है, और अंतिम कितना हो गया दस, यानी कि भी का मान कितना दिया, भी का मान दिया दस मीटर प्रति सेकंड, ठीक है। और यहाँ पे एम दे दिया, एम कितना दिया, वो दिया चार के जी दिया, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग जो है काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला यूज करेंगे, ठीक है, हाफ एम we square होगा, ठीक है। फिर यहाँ पे माइनस करेंगे क्योंकि दो बार यहाँ पे चेंज हुआ है, तो एक बार क्या होगा one by two M U square, ठीक है, क्योंकि नियम क्या होता है कि फाइनल वेलोसिटी में से इनिशियल वेलोसिटी को माइनस कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए वन बाई हाफ एम जो है दोनों में कॉमन आ जाएगा, तो हाफ एम जो है दोनों में कॉमन आ जाएगा, तो अंदर में क्या बचेगा, V square minus U square, यानी कि दस का स्क्वायर कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा, फिर पाँच का स्क्वायर कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे एम का मान दिया था, कितना दिया था एम का मान, एम का मान चार दिया था, ठीक है। सौ में से पच्चीस जगह कितना बचेगा, पचहत्तर बचेगा। यहाँ पे दो से चार कटेगा, दो बार में पचहत्तर गुना दो करेगा तो कितना होगा, एक सौ पचास हो जाएगा, ठीक है, यानी कि एक सौ पचास जूल इसका हो जाएगा। कहाँ पे देखिए आपका ऑप्शन ये में है, तो ऑप्शन ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए क्या है कि कार्य ऊर्जा परिमेय, तो कार्य ऊर्जा परिमेय क्या होता है, तो देखिए कार्य ऊर्जा परिमेय कहता है कि किसी पिंड पर कार्य करने वाले शुद्ध बल के द्वारा किया गया कार्य गतिज ऊर्जा में उत्पन्न परिवर्तन के बराबर होता है, ठीक है। इसे हम लोग W बराबर क्या करते हैं, काइनेटिक एनर्जी जो है वो फाइनल वेलोसिटी और काइनेटिक एनर्जी में इनिशियल वेलोसिटी को माइनस कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद ये वर्क यानी कि कार्य निकल जाता है, ठीक है। उपरोक्त समीकरण को ही हम लोग कार्य ऊर्जा परिमेय समीकरण कहते हैं, यानी कि इसी फॉर्मूला से हम लोग क्या किए, इसको सॉल्व कर लिए, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर दस देखिए क्या है कि प्रतिरोध की एसआई मात्रक क्या है। तो बताइए प्रतिरोध की एसआई मात्रक क्या है, जूल, कूलम, ओम या फिर न्यूटन। तो देखिए प्रतिरोध की एसआई मात्रक क्या है, ओम है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए कुछ देख लेते हैं इसके बारे में। देखिए प्रतिरोध एक विद्युत परिपथ में विद्युत धारा के विरोध की माप होता है। प्रतिरोध को ओम में मापा जाता है, जिसका प्रतीक ग्रीक अक्षर ओमेगा, यानी कि इस तरह इसको डिनोट करते हैं लिख करके, ठीक है, इसको ओमेगा बोलते हैं।
उसके बाद क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए क्या है कि सर्च लाइट का परावर्तक भाग क्या होता है। तो बताइए सर्च लाइट का परावर्तक भाग क्या होता है? समतल दर्पण, अवतल दर्पण, बेलनाकार दर्पण या फिर उत्तल दर्पण। तो देखिए सर्च लाइट का परावर्तक भाग होता है अवतल दर्पण, ठीक है, यानी कि ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इसके बारे में कुछ और देख लेते हैं। देखिए अवतल दर्पण को ही अभिसारी दर्पण कहते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, तो अवतल दर्पण में एक परावर्तक सतह होता है जो कि भीतर की ओर परावर्तक होता है, ठीक है। परावर्तित दर्पण प्रकाश को एक फोकल बिंदु पर अंदर की ओर प्रतिबिंबित करते हैं। उनका उपयोग प्रकाश को फोकस करने के लिए किया जाता है। यानी कि अवतल दर्पण का उपयोग हम लोग किस लिए करते हैं, तो अवतल दर्पण का उपयोग करते हैं हम लोग प्रकाश को फोकस करने के लिए, ठीक है। उसके बाद चलिए जान लेते हैं उत्तल दर्पण के बारे में कुछ। तो देखिए उत्तल दर्पण को अपसारी दर्पण कहते हैं, ठीक है। देखिए अवतल दर्पण को अभिसारी दर्पण कहते हैं और उत्तल दर्पण को अपसारी दर्पण कहते हैं, ठीक है, क्योंकि यह प्रकाश की किरणों को अपसरित कर देता है। तो देखिए जब प्रकाश इसकी परावर्तक सतह पर पड़ता है तो वो क्या करता है, वो उसे अपसरित कर देता है, ठीक है, उत्तल दर्पण। चलिए हम लोग यहाँ पे कुछ अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण और समतल दर्पण तीनों के बारे में कुछ डिफरेंस देख लेते हैं। देखिए यदि आप समतल दर्पण में देखें तो आप पाएंगे कि छवि का आकार जो है वस्तु के आकार के समान दिखता है, ठीक है। तो देखिए अगर आप अवतल दर्पण में वस्तु को देखेंगे तो आप देखेंगे कि वस्तु का जो प्रतिबिंब बनेगा वो अवतल दर्पण में वो वस्तु से बड़ा बनेगा, ठीक है। और वही चीज क्या होगा, वो उत्तल दर्पण में वस्तु का जो छवि होगा वो क्या होगा, वो वस्तु से छोटा दिखेगा, ठीक है। तो ये समानता है, समतल में समान दिखेगा, अवतल में बड़ा दिखेगा और उत्तल में छोटा दिखेगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर बारह देखिए क्या है कि जिन पौधों में विभेदित पादप शरीर नहीं होता है वे समूह डैश के होते हैं। तो बताइए जिन पौधों में विभेदित पादप शरीर नहीं होता है वे किस समूह में आते हैं? टेरिडोफाइट्स में, फेनरोगम्स में, थैलोफाइटा में या फिर ब्रायोफाइटा में। तो देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा थैलोफाइटा, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इसके बारे में कुछ और जान लेते हैं। देखिए थैलस जो है वो पौधे के शरीर का एक रूप होता है जिसे जड़ों, पत्तियों और तनों में विभाजित किया जा सकता है। यह महत्वपूर्ण कार्यों को करने के लिए एक साथ संगठित की गई कोशिकाओं का संग्रह होता है। उसके बाद देखिए कि शैवाल और ब्रायोफाइटा पादप शरीर के थैलोइड रूप में दर्शाते हैं, वे थैलोफाइटा समूह के होते हैं। टेरिडोफाइट्स में क्या होता है, तो टेरिडोफाइट्स में विभाजित पादप शरीर होता है। फेनरोगम्स में क्या होता है, तो फेनरोगम्स बीज उत्पादक पौधे होते हैं, ठीक है। मतलब देखिए फेनरोगम्स में क्या होता है, तो बीज का उत्पादक पौधा होता है, मतलब ऐसा पौधा जो बीज उत्पादन करता है। और टेरिडोफाइटा में क्या होता है, तो टेरिडोफाइटा में पौधा जो विभाजित शरीर वाला होता है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए क्या है कि रेनवियर की नोड सूक्ष्म छिद्र है जो डैश में पाए जाते हैं। तो बताइए जो रेनवियर की नोड है वो सूक्ष्म छिद्र है वो किसमें पाए जाते हैं? माइलिन तंत्रिकाक्ष में, ग्रंथि कोशिकाएं में, अस्थि कोरक में या फिर कोंड्रोब्लास्ट में।
तो देखिए इसका सही उत्तर जगह माइलिन तंत्रिकाक्ष में, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इसके बारे में कुछ और देख लेते हैं। देखिए तंत्रिकाक्ष जो है वो दो प्रकार के होते हैं। तो कौन कौन से दो प्रकार के होते हैं? एक होता है आच्छदी, एक होता है अनाच्छदी, ठीक है। आच्छदी तंत्रिका तंतु स्वांत कोशिकाओं से ढके रहते हैं। तो तंत्रिकाक्ष के चारों ओर माइलिन आवरण बनाती है। माइलिन आवरणों के बीच अंतराल पाए जाते हैं जिन्हें हम लोग रेनवियर के नोड कहते हैं, ठीक है। फिर है कि आच्छदी तंत्रिका तंतु मेरु व फिर कपाल तंत्रिकाओं में पाए जाते हैं। देखिए आच्छदी तंत्रिका कहाँ पाए जाते हैं? तो आच्छदी तंत्रिका तंतु मेरु व कपाल तंत्रिकाओं में पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए क्या है कि अलैंगिक प्रजनन लैंगिक प्रजनन से भिन्न होता है। अलैंगिक प्रजनन में डैश होते हैं, क्या होते हैं? युग्मक के नाभिक द्रव्य, युग्मक प्रजनन से उत्पन्न, संतति भिन्नता दर्शाती है, या फिर नए जीव अनुवांशिक रूप से माता पिता के समान होते हैं। तो देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है, यानी कि नए जीव अनुवांशिक रूप से माता पिता के समान होते हैं, ठीक है। चलिए हम लोग इसके बारे में कुछ और जानते हैं। देखिए अलैंगिक प्रजनन और लैंगिक प्रजनन के बीच मुख्य अंतर क्या होता है? तो मुख्य अंतर यह होता है कि यह अलैंगिक प्रजनन में एक माता पिता शामिल होते हैं, ठीक है, और यौन प्रजनन में दो माता पिता शामिल होते हैं। अलैंगिक प्रजनन से उत्पन्न संतान जो है वो अनुवांशिक रूप से एक माता पिता के समान होती है, जबकि लैंगिक प्रजनन का अर्थ क्या होता है? तो लैंगिक प्रजनन का अर्थ होता है कि केवल दो माता पिता की अनुवांशिक सामग्री का संयोजन होता है इसमें, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए क्या है कि N H four whole two S O four अणु में कितने परमाणु उपस्थित है? तो बताइए N H four whole two S O four अणु में कितने परमाणु उपस्थित हैं? पंद्रह, चौदह, बारह या फिर तेरह। तो देखिए इसका सही उत्तर जगह पंद्रह, ठीक है। तो कैसे होता है चलिए इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे सबसे पहले क्या है कि हाइड्रोजन इसमें कितना है, तो देखिए यहाँ पे हाइड्रोजन आठ है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या है एन एच फोर है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे कितना है होल में क्या है टू है, फिर यहाँ पे कितना है एस ओ फोर है, तो यहाँ पे देखिए हाइड्रोजन चार है, यहाँ पे दो है, तो इसको गुना कर दीजिए तो हाइड्रोजन कितना हो गया, हाइड्रोजन आठ हो गया, ठीक है। उसी प्रकार ये दो जो है एन से भी गुना होगा, यानी कि नाइट्रोजन कितना हो जाएगा, तो नाइट्रोजन भी दो हो जाएगा। उसी प्रकार यहाँ पे देखिए एस क्या है, एस एक ठो है तो एक ही रहा यहाँ पे, और ओ क्या ठो है, वो चार ठो है, तो सबको ऐड कर दीजिए, तो आठ प्लस दो दस, दस प्लस एक ग्यारह, ग्यारह प्लस चार कितना हो गया पंद्रह, यानी कि टोटल कितने परमाणु है, तो पंद्रह परमाणु है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए क्या है कि संवेग को किसके गुणनफल के रूप में मापा जाता है? तो बताइए संवेग को किसके गुणनफल के रूप में मापा जाता है? द्रव्यमान और त्वरण के रूप में, द्रव्यमान और जड़त्व के रूप में, द्रव्यमान और वेग के रूप में, या फिर द्रव्यमान और बल के रूप में। तो देखिए संवेग को द्रव्यमान और वेग के रूप में मापा जाता है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि देखिए संवेग को हम लोग डिनोट करते हैं पी से, ठीक है, और पी का फॉर्मूला होता है एम गुना भी, मतलब क्या मास इंटू वेलोसिटी। देखिए यदि वस्तु का द्रव्यमान एम हो और वस्तु का वेग भी हो तो वस्तु का संवेग पी जो है वो क्या होगा, वो पी बराबर एम इंटू भी हो जाएगा, ठीक है, जहां पर पी क्या है संवेग है, जो कि एक सदिश राशि होता है।
उसके बाद क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए क्या है कि मेंडलीव की आवर्त सारणी में तत्वों के गुणों को उनके डैश का आवर्ती फलन माना जाता है। तो बताइए मेंडलीव की आवर्त सारणी में तत्वों के गुणों को उनके किसके आवर्ती फलन माना जाता है? परमाणु संख्या, परमाणु द्रव्यमान, आयनीकरण ताप धारिता या फिर परमाणु आकार। तो देखिए इसका सही उत्तर जाएगा परमाणु द्रव्यमान, ठीक है, यानी कि ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए मेंडलीव के आवर्त नियम के अनुसार तत्वों के भौतिक एवं रासायनिक गुण उनके परमाणु भार के आवर्त फलन होते हैं, ठीक है, यानी कि मेंडलीव के आवर्त नियम के अनुसार भौतिक एवं रासायनिक गुण जो है किसके आवर्त फलन होते हैं? तो परमाणु भार के आवर्त फलन होते हैं, ठीक है। अर्थात यदि तत्वों को उनके बढ़ते हुए परमाणु भार के क्रम में सजाया जाए तो एक निश्चित अंतराल के बाद समान गुण वाले तत्व प्राप्त होंगे, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए क्या है कि लाल चींटियों में निम्न में से कौन सा अम्ल मौजूद होता है? तो बताइए लाल चींटियों में कौन सा अम्ल रहता है? मेलिक अम्ल, ऑक्जेलिक अम्ल, फॉर्मिक अम्ल या फिर टेनिक हो जाएगा या फिर टेनिक अम्ल। तो देखिए इसका सही उत्तर जाएगा फॉर्मिक अम्ल, ठीक है, यानी कि लाल चींटियों में फॉर्मिक अम्ल रहता है, ठीक है। बाकी देखिए मेलिक अम्ल किसमें होता है? तो मेलिक अम्ल आपका, तो देखिए मेलिक अम्ल जो है वो मुख्य रूप से सेब में पाया जाता है, ठीक है। बाकी ऑक्जेलिक अम्ल किसमें होता है? तो ऑक्जेलिक अम्ल आपका, तो देखिए ऑक्जेलिक अम्ल किसमें रहता है? तो ऑक्जेलिक अम्ल जो है टमाटर में होता है। उसके बाद टेनिक अम्ल कहाँ पे होता है? तो टेनिक अम्ल जो है वो चाय में रहता है, ठीक है। फॉर्मिक एसिड लाल चींटी के शरीर में पाया जाने वाला एक एसिड होता है। यूपेक नाम इसका क्या है? इसका देखिए यूपेक नाम जो है वो एच सी डब्ल्यू एच को मेथेनोइक एसिड के रूप में जानते हैं, ठीक है। फॉर्मिक एसिड के परिणाम स्वरूप हमें चींटियों के काटने के बाद जलन और खुजली का अनुभव होने लगता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए क्या है कि एक के डब्ल्यू एच मतलब एक किलोवाट घंटा बराबर कितना होता है? तो बताइए एक किलोवाट घंटा बराबर कितना होता है? तीन दशमलव छः गुना दस पर पावर छः जूल, या फिर तीन दशमलव छः गुना दस पर पावर पाँच जूल, या फिर तीन दशमलव छः गुना दस पर पावर माइनस पाँच जूल, या फिर तीन दशमलव छः गुना दस पर पावर माइनस छः जूल। तो देखिए इसका सही उत्तर जाएगा तीन दशमलव छः गुना दस पर पावर छः जूल, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्योंकि देखिए एक किलो वाट बराबर कितना होता है? तो एक किलो वाट बराबर एक हज़ार वाट होता है, ठीक है। और बाकी एक घंटा बराबर कितना होता है? तो एक घंटा बराबर होता है छत्तीस सौ सेकेंड होता है, ठीक है, तो छत्तीस सौ सेकेंड होता है। बाकी यहाँ पे एक हज़ार गुना छत्तीस सौ कर दीजिए तो कितना आ जाएगा? तीन दशमलव छः गुना दस पर पावर छः जूल हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद इस शिफ्ट का आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस देखिए क्या है कि पृथ्वी पर गुरुत्व त्वरण का मान क्या होता है? तो बताइए क्या होता है? भूमध्य रेखा पर सबसे कम होता है, ध्रुव पर सबसे कम होता है, ध्रुव से भूमध्य रेखा की तरफ जाने पर बढ़ता है, या फिर ध्रुव और भूमध्य रेखा पर एक समान रहता है। तो देखिए इसका सही उत्तर जगह भूमध्य रेखा पर सबसे कम होता है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए किसी भी ग्रह द्वारा गुरुत्वाकर्षण बल के कारण किसी वस्तु द्वारा प्राप्त त्वरण को उस ग्रह द्वारा गुरुत्व त्वरण कहा जाता है, ठीक है। गुरुत्व त्वरण क्या होता है? तो किसी भी ग्रह के द्वारा गुरुत्वाकर्षण बल के कारण वस्तु के द्वारा प्राप्त त्वरण को ही क्या कहते हैं हम लोग? गुरुत्व त्वरण कहते हैं। जी बराबर क्या मान होता है? वहां पे होता है capital G M by R square, ठीक है।
जहाँ पे कैपिटल जी क्या होता है, तो कैपिटल जी आपका सार्वभौमिक गुरुत्व स्थिरांक होता है, जिसमें से कैपिटल जी का वैल्यू कितना होता है, तो कैपिटल जी का मान होता है छः दशमलव छः सात गुना दस पर पावर माइनस ग्यारह newton metre square K G square, ठीक है। जहाँ पर देखिए कैपिटल एम बराबर क्या होता है, तो ग्रह का द्रव्यमान होता है, और स्मॉल आर बराबर क्या होता है, तो त्रिज्या या उस ग्रह के केंद्र से दूरी होता है। उसके बाद चलिए जान लेते हैं कि पृथ्वी का जो गुरुत्व त्वरण है कहाँ कहाँ पर भिन्न होता है। तो देखिए पृथ्वी का गुरुत्व त्वरण जो है ऊंचाई, त्रिज्या, पृथ्वी का घूर्णन और पृथ्वी का द्रव्यमान के साथ भिन्न होता है, ठीक है। उसके बाद देखिए पृथ्वी के केंद्र पर या विषुवत रेखा पर गुरुत्व त्वरण शून्य होता है, ठीक है। गुरुत्व त्वरण जो है कहाँ पर शून्य होता है, तो पृथ्वी के केंद्र पर या फिर विषुवत रेखा पर गुरुत्व त्वरण शून्य होता है, ठीक है। जबकि भूमध्य रेखा से ध्रुव की ओर बढ़ने पर क्या होता है, इसका मान बढ़ जाता है और ध्रुवों पर इसका मान क्या होता है, सबसे अधिक होता है। तो बस इतना ही था फ्रेंड्स, कैसे लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक अगले शिफ्ट को लेकर के, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।